नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज भारत बंद, Jharkhand बंद की पूर्व संध्या मोटरसाइकिल रैली। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा द्वारा सोमवार को आहूत Jharkhand बंद की पूर्व संध्या पर मोर्चा समर्थकों ने सोमवार की शाम मोटरसाइकिल रैली निकाली गई। रैली निकालकर लोगों से बंद को सफल बनाने की अपील की गई। रैली पंच परगना हाई स्कूल मैदान से कॉलेज रोड, धुरवा मोड़, सुभाष चौक, काली मंदिर चौक, अस्पताल टोली, रॉकी रोड, बीचका टोली होते हुए पुनः ताऊ मैदान में समाप्त हुई। रैली में ओबीसी की गिनती करो वरना कुर्सी खाली करो, एसएससी ओबीसी माइनॉरिटी, हम भारत के मूल निवासी आदि नारे लगाए जा रहे थे। ओबीसी आधारित जनगणना नहीं कराने, गलत ढंग से ईडब्ल्यूएस लागू करने, एनआरसी, सीएए, एनपीआर और श्रम कानून के विरोध में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा द्वारा मंगलवार को भारत बंद का आह्वान किया गया है। Jharkhand के उत्तर पश्चिमी भाग में सबसे अधिक ठंड पड़ने का अनुमान है। कोडरमा, गढ़वा, चतरा, लोहरदगा और लातेहार का न्यूनतम तापमान आने वाले दिनों तक 8 से 9 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच सकता है। वहीं दिन में सबसे कम पारा Ranchi और खूंटी का रह सकता है। इन दोनों जिलों में अधिकतम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस तक रहेगा। वहीं अन्य जिलों में 27 से 29 डिग्री तक अधिकतम तापमान रह सकता है। राज्य के उत्तर पूर्वी आठ जिलों में अभी बहुत अधिक ठंड नहीं रहेगी। इनमें देवघर, धनबाद, dumka, Giridih, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज का न्यूनतम पारा 12 से 14 डिग्री तक ही रहेगा। अगले पाँच दिनों तक अधिकतम तापमान में भी बहुत अधिक बदलाव की संभावना नहीं है। पूरे राज्य में अधिकतम तापमान 26 से 28 डिग्री सेल्सियस के बीच ही रहेगा। Jharkhand में 15 दिसंबर से धान खरीद की पूरी तैयारी। राज्य सरकार इस वर्ष 15 दिसंबर से धान खरीद की शुरुआत करेगी। इसके लिए 1 दिसंबर को होने वाली कैबिनेट की बैठक में खाद्य एवं आपूर्ति विभाग द्वारा प्रस्ताव लाया जाएगा। इस संबंध में खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने बताया है कि विभागीय तैयारी के अनुसार सरकार ने इस बार भी किसानों से 8 लाख टन धान खरीद का लक्ष्य निर्धारित किया है। धान बिक्री को लेकर करीब तीन लाख किसानों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। इस वर्ष हर प्रखंड के लैप्स में करीब 600 धान क्रय केंद्र बनाने की तैयारी है। इन केंद्रों पर किसान सरकार द्वारा निर्धारित दर पर धान बेच सकते हैं। इस वर्ष सुखाड़ की वजह से पैदावार कम होने के आसार हैं, जिस पर विभाग मंथन कर रहा है। इसके बावजूद इस वर्ष राज्य सरकार ने 8 लाख टन धान खरीदने का लक्ष्य तय किया है। राज्य सरकार ने इसके लिए सभी जिलों को लक्ष्य भी निर्धारित किया है।
Ranchi में पंद्रह दिनों से बिजली संकट बरकरार। Jharkhand समेत Ranchi में पंद्रह दिनों से बिजली संकट बरकरार है, जिस कारण शहर की जनता बाधित बिजली से त्रस्त हैं। जरूरत के हिसाब से Ranchi के ग्रिडों को पर्याप्त बिजली नहीं मिलने से पूरे Ranchi में लोड शेडिंग हो रही है। यही कारण है कि कई फीडरों व सब स्टेशनों से क्रमवार दो से तीन घंटे बिजली कटौती की जा रही है। कई मोहल्लों में सुबह में एक से दो घंटे बिजली काटना नियमित रूटीन में तब्दील हो गया है। वहीं दिन भर एक से दो घंटे के अंतराल पर बिजली के आने जाने का सिलसिला जारी है। बता दें, Ranchi में ज़्यादा समस्या पीक आवर में हो रही है, क्योंकि इस समय Ranchi की मांग 300 से साढ़े तीन सौ मेगावाट बिजली की है, परंतु मात्र 250 मेगावाट बिजली मिल रही है। क्रमवार कई जिलों में बिजली कटौती करते हुए सप्लाई की जा रही है। छात्रवृत्ति के लिए डाटा अपलोड करने की जिम्मेदारी शिक्षकों की। स्कूल के शिक्षकों को एक और जिम्मेदारी दी गई है। अब उन्हें प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए छात्रों का डाटा कल्याण विभाग की वेबसाइट पर अपलोड करना होगा। इसके लिए जिले के स्कूलों को यूजर आईडी और पासवर्ड उपलब्ध करा दिया गया है। यह पहली बार है जब यह जिम्मेदारी शिक्षकों को सौंपी गई है। पूर्व में स्कूलों द्वारा प्रखंड कार्यालय को विद्यार्थियों का डाटा हार्ड कॉपी में उपलब्ध करा दिया जाता था, यहीं से डाटा ऑनलाइन किया जाता था। बता दें कि प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति कल्याण विभाग की ओर से दी जाती है। इससे पहले जिले के 20 स्कूलों में ट्रायल के रूप में इसकी शुरुआत की गई थी। तब 15 नवंबर से पहले अधिक से अधिक छात्रों का डाटा अपलोड करने के लिए कहा गया था, ताकि स्थापना दिवस समारोह में ऑनलाइन माध्यम से छात्रों के खाते में राशि भेजी जा सके। इस संबंध में तब चयनित 20 स्कूलों के प्राचार्यों को एक दिन का प्रशिक्षण भी दिया गया था। Ranchi में मैट्रिक व इंटर की परीक्षा को लेकर बैठक। Ranchi के उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी राहुल कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में सोमवार को जिला स्तरीय परीक्षा केंद्र चयन समिति की बैठक आयोजित की गई। समाहरणालय के उपायुक्त सभागार में आयोजित बैठक में मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर केंद्रों को अनुमोदित किया गया। बता दें, 102 केंद्रों पर मैट्रिक व संतावन केंद्रों पर इंटरमीडिएट की परीक्षा होगी। उत्तर पुस्तिकाओं की जाँच सात केंद्रों पर होगी। समिति ने इसे अनुमोदित किया है। Ranchi डीसी की बैठक में जिला शिक्षा पदाधिकारी सह सदस्य सचिव द्वारा Jharkhand अधिविद्य परिषद के अध्यक्ष द्वारा वार्षिक माध्यमिक व इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 से संबंधित परीक्षा केंद्र एवं मूल्यांकन केंद्रों के निर्धारण के संबंध में दिए गए निर्देशों से अवगत कराया गया है। Jharkhand की उत्पाद दुकानों में कार्यरत कर्मियों को जल्द मिलेगा वेतन। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में सोमवार को Jharkhand मंत्रालय में नई उत्पाद नीति के तहत राजस्व संग्रह एवं इसकी क्रियान्वयन की समीक्षा की गई। इस दौरान उन्होंने उत्पाद दुकान संचालकों पर नाराजगी जताई। उन्होंने कार्यरत कर्मियों का वेतन भुगतान जल्द करने को कहा। लक्ष्य के अनुरूप राजस्व नहीं मिलने को लेकर उन्होंने फटकार लगाई है। कार्यशैली में सुधार लगाकर लक्ष्य प्राप्त करने को कहा। सीएम ने कहा है कि अवैध व नकली शराब की बिक्री पर रोक लगाए एवं लिप्त लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कदम उठाए।
एक्सपो रत्न से सम्मानित हुए जेसी पंकज साबू। Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित पाँच दिवसीय एक्सपो उत्सव सोमवार को संपन्न हो गया। इसमें देश विदेश के 325 स्टॉल लगे थे। करीब तीन लाख से अधिक लोग इस एक्सपो में पहुँचे। एक्सपो का सबसे बड़ा अवार्ड एक्सपो रत्न जेसी पंकज साबू को मिला है। इस मौके पर स्टॉल धारकों को सम्मानित किया गया। अतिथि के रूप में राज्यसभा सांसद डॉक्टर महुआ माझी व डिप्टी मेयर संजीव विजयवर्गीय मौजूद थे। उन्होंने इस आयोजन की सराहना की है। बता दें, जेसीआई द्वारा आयोजित एक्सपो उत्सव 2022 संपन्न हो गया है। Ranchi के रवि गिरी ने फरीदाबाद में जीता बॉडी बिल्डर का खिताब। Ranchi जिले के खलारी प्रखंड के मैक्लुस्कीगंज के रहने वाले रवि गिरी ने Indian classic cup body builder and fitness championship का खिताब जीता है। इससे इलाके में खुशी का माहौल है। इस प्रतियोगिता का आयोजन फरीदाबाद में किया गया था। इसमें देश भर के बॉडी बिल्डर शामिल हुए थे। बता दें, फरीदाबाद स्थित अनंगपुर डेयरी कम्युनिटी हॉल परिसर में ब्लैक कैट की ओर से आयोजित Indian classic cup body building and fitness championship का खिताब जीत रवि गिरी ने मैक्लुस्कीगंज सहित पूरे कोयलांचल का नाम रोशन किया है। एथलेटिक सिंथेटिक ट्रैक देख नाराज हो गई खेल निदेशक। Jharkhand की खेल निदेशक सरोजनी लकड़ा सोमवार को बोकारो पहुँची। उन्होंने खेल से जुड़ी आधारभूत संरचनाओं का जायजा लिया। इस क्रम में तकनीकी खामियों को देखकर वह नाराज हो गई और फटकार लगाई। उन्होंने खामियों को दूर कर जल्द सुधार करने का निर्देश भी दिए। श्रीमती लाकड़ा ने कहा है कि खेल और खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने को लेकर खेल विभाग गंभीर है। खेल से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर पर तेजी से काम किया जा रहा है। बता दें, Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर खेल कूद एवं युवा कार्य निदेशक सरोजनी लाकड़ा बोकारो के खेल से जुड़ी निर्माणाधीन आधारभूत संरचनाओं का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने चंदन कियारी के आवासीय एथलेटिक्स प्रशिक्षण केंद्र और डे बोर्डिंग तीरंदाजी प्रशिक्षण केंद्र को लेकर आवासन स्थल, भोजन व्यवस्था, खेल उपकरण एवं मैदान के बारे में विस्तृत जानकारी ली। हजारीबाग में नक्सलियों की साजिश नाकाम, 20 केजी का केन बरामद। Jharkhand के हजारीबाग जिले के खुटवार जंगल से पुलिस ने जमीन के अंदर छिपा कर रखे गए केन को बरामद कर लिया है। ये करीब 20 किलो का बताया जा रहा है। पुलिस की माने तो उन्हें नुकसान पहुँचाने के लिए नक्सलियों द्वारा केन छिपा कर रखा गया था। हालाँकि सर्च ऑपरेशन के दौरान पुलिस ने नक्सलियों की साजिश को नाकाम कर दिया है। बता दें, हजारीबाग जिले के आंगो थाना क्षेत्र के खुटवार जंगल से जूट की बोरी में बंद केन पुलिस ने बरामद किया है।
खूंटी का पंचघाघ जलप्रपात बनेगा मॉडल टूरिस्ट सेंटर। Jharkhand के खूंटी जिले के मुरहू की कोड़ाकेल पंचायत के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल पंचघाघ में अब प्लास्टिक, थर्मोकोल व डिस्पोजल का उपयोग नहीं कर सकेंगे। पंचघाघ में पिकनिक मनाने वाले सैलानियों द्वारा प्लास्टिक, थर्मोकोल एवं डिस्पोजल के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। इसके अलावा शराब पर भी रोक लगाई गई है। पंचायत की मुखिया मरियम होरो की अगुवाई में कोलोमदा, घघारी और कोड़ाकेल पंचायत की ग्राम सभा ने निर्णय लिया है कि पंचघाघ को मॉडल पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा। रामगढ़ में फल फूल रहा कोयले का अवैध कारोबार। रामगढ़ जिले के पतरातू प्रखंड की पहचान यहां की कोलवरी से है। शुरू से ही कोयला का कारोबार वैध एवं अवैध तरीके से फल फूल रहा है। यही कारण है कि इस कोयले के चक्कर में कोयलांचल की धरती हमेशा वर्चस्व को लेकर लाल होती रही है। इन दिनों अवैध कोयला कारोबार में कई बदलाव देखे जा रहे हैं। इस कारोबार में छोटा दिखाने के लिए पहले तो छोटे वाहनों, साइकिल एवं मोटरसाइकिल का प्रयोग किया जा रहा है। इसके बाद बड़े वाहनों से इन कोयले की ढुलाई की जा रही है। एसडीपीओ डॉक्टर वीरेंद्र कुमार चौधरी कहते हैं कि क्षेत्र में अवैध खनन की कोई सूचना नहीं है। गढ़वा में आरोपियों की दुकानों को जलाया। Jharkhand के गढ़वा जिला में मवेशी काटने के आरोपियों की दुकान में अज्ञात लोगों ने आग लगा दी है। दुकानें जलकर खाक हो गई। गनीमत यह रही कि आसपास की दुकानों में आग नहीं लगी। मामला खरौंधी थाना क्षेत्र के खरौंधी बाजार का है। रविवार देर रात अज्ञात लोगों की ओर से की गई आगजनी में पांच दुकानें जलकर खाक हो गई। इन पांच दुकानों में एक दुकान डीसी प्रजापति एवं चार दुकानें आरोपितों की थी। एक दिसंबर से मुश्किल होगा ट्रेनों का सफ़र। एक दिसंबर से अगले तीन महीने तक ट्रेनों का सफ़र मुश्किल होगा। घने कोहरे के कारण रेलवे ने दिसंबर से फरवरी तक और कुछ ट्रेनों को एक मार्च तक रद्द कर दिया है। रद्द होने वाली ट्रेनों में Durgiana express, Tata Amritsar express, Swarna Jayanti express और सियालदह अजमेर एक्सप्रेस शामिल है। हालांकि यात्रियों को रेलवे ने थोड़ी राहत जरूर दी है। सियालदह अजमेर एक्सप्रेस इस बार हर दिन रद्द होने की बजाय एक दिसंबर से एक मार्च तक हफ्ते में तीन दिन रद्द रहेगी। इसके बावजूद ट्रेनों के रद्द होने का खामियाजा धनबाद होकर गुजरने वाले हजारों यात्रियों को भुगतना होगा। धनबाद में धराए गैंग का खुलासा, पूरा परिवार मिलकर लूटता था वाहन। वाहन लूट के मामले में शनिवार की देर रात धनबाद के विभिन्न इलाकों से दबोचे गए आरोपितों ने पूछताछ में देवघर जिले के पुलिस को कई अहम जानकारी दी है। आरोपितों ने बताया है कि गैंग में पूरा परिवार शामिल था। मां, बेटा और बेटी अन्य सहयोगियों के साथ मिलकर वाहन लूटते थे। फिर उन्हीं वाहनों के जरिए बिहार में शराब की तस्करी की जाती थी।
देवघर जिले के मार्गोमुंडा थाना क्षेत्र से लूटी गई स्कॉर्पियो की जब पुलिस ने खोजबीन शुरू की तो मामले की परतें खुलने चली गई। पुलिस ने इस मामले में अंतर प्रांतीय गिरोह के छह सदस्यों को भी गिरफ्तार किया है। इनमें दो महिलाएं भी शामिल है। पुलिस को पूछताछ में पता चला है कि महिलाओं और बच्चों को आगे करके ये बदमाश गाड़ियों को किराए पर लेते थे। पंकज मिश्रा को साहेबगंज जिले की पुलिस ने दी क्लीन चिट। मनी लॉन्ड्रिंग के केस में जेल में बंद मुख्यमंत्री के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को साहेबगंज जिले की पुलिस ने क्लीन चिट दे दी है। पंकज मिश्रा के खिलाफ अब साहेबगंज में एक भी केस नहीं है। रविवार की शाम पुलिस उप महानिरीक्षक सुदर्शन प्रसाद मंडल ने कार्यालय कक्ष में मीडिया से बात करते हुए कहा है कि इंटरनेट मीडिया में खबर चल रही है कि अवैध खनन में ईडी का गवाह बनते ही अशोक यादव को पुलिस ने जेल भेजा है, लेकिन ऐसा नहीं है। अशोक यादव का आपराधिक रिकॉर्ड है। मिर्जा चौकी निवासी विजय हांसदा ने विष्णु प्रसाद यादव, पवित्र यादव, राजेश यादव व पंकज मिश्रा के खिलाफ न्याय में मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगाते हुए न्यायालय में परिवाद पत्र दाखिल किया था। 30 नवंबर से मुंबई में आयोजित होगी पिकल बॉल टूर्नामेंट। मुंबई के वर्ली में 30 नवंबर से अंतर्राष्ट्रीय पिकल बॉल बेनब्रिज कप का आयोजन किया जा रहा है। टूर्नामेंट में धनबाद के कई खिलाड़ी भी भाग ले रहे हैं। खिलाड़ियों ने बताया है कि मुंबई के वर्ली स्थित the National Sports Club of India stadium में छह दिवसीय पिकल बॉल अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है। Jharkhand पिकल बॉल एसोसिएशन के सचिव मुंबई में मौजूद रहकर Jharkhand के खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करेंगे। यह जानकारी Jharkhand पिकल बॉल एसोसिएशन के सह सचिव बी सुधीर ने दी है। धनबाद कृषि बाजार समिति के व्यापारी ई नाम पोर्टल से मंगा रहे फल। देश में कृषि वर्ग को आत्मनिर्भर बनाने व बिचौलियों को समाप्त करने के लिए प्रधानमंत्री ने भारत में इलेक्ट्रॉनिक राष्ट्रीय कृषि बाजार ई नाम पोर्टल लागू किया है। प्रधानमंत्री वन नेशन वन मार्केट को जोर देते हुए ई नाम पोर्टल लागू किया। इस पोर्टल के माध्यम से किसान सीधा व्यापारी से जुड़कर कारोबार कर सकेंगे, ताकि किसान बिचौलियों के चक्कर में ना फंसे और अपनी उपज, फल व अनाज के उचित मूल्य पर अन्य राज्यों के बाजारों में बेच सके। बता दें, ई नाम पोर्टल के माध्यम से व्यापारियों को भारत में कहीं भी एक कृषि उत्पाद बाजार समिति से दूसरे में द्वितीयक व्यापार करने में सक्षम बनाता है। बिरसा मुंडा जेल अधीक्षक को ईडी का समन। Jharkhand में ईडी कार्रवाई का दायरा लगातार बढ़ ही रहा है। ईडी ने पूछताछ के लिए कई और रसूखदारों को समन भेजा है। वर्तमान निदेशालय ने बहरवा टोल प्लाजा मामले के जांच अधिकारी सरफुद्दीन खान के अलावा बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल अधीक्षक हामिद अख्तर को समन जारी किया है। दोनों को 5 दिसंबर को एजेंसी के समक्ष पेश होने को कहा गया है। बता दें, ईडी ने पंकज मिश्रा के ड्राइवर सूरज पंडित और चंदन यादव को भी तलब किया है। एजेंसी ने उन्हें 6 दिसंबर और अगले दिन पेश होने का निर्देश दिया है। बता दें कि सूरज पंडित और चंदन यादव को ईडी ने पकड़ा था। इन दोनों पर आरोप है कि इन्होंने फ़ोन कॉल करने के लिए पंकज मिश्रा को अपना फ़ोन मुहैया कराया था। Jharkhand हाई कोर्ट नाराज, सरकार पर लगाया पाँच हजार का जुर्माना। Jharkhand हाई कोर्ट के न्यायाधीश आनंद सेन की अदालत में सेवानिवृत्त assistant conservator of forest Umakant Ram की ओर से सेवानिवृत्त बेनिफिट दिलाने का आग्रह करने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। मामले में पिछली बार कोर्ट द्वारा अंतिम मौका दिए जाने के बाद भी प्रतिवादी वन सचिव, principal chief conservator of forest, regional chief conservator of forest की ओर से जवाब दाखिल नहीं किया गया। सोमवार 28 नवंबर को एक बार फिर मामले की सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से अधिवक्ता ने जवाब दाखिल करने के लिए समय की मांग की। इस पर कोर्ट ने कड़ी नाराजगी जताते हुए कहा है कि पिछली बार ही सरकार को जवाब दाखिल करने के लिए अंतिम मौका दिया गया था, लेकिन इस बार भी जवाब दाखिल नहीं किया गया, यह ठीक नहीं है। नाराज कोर्ट ने राज्य सरकार पर पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया है। नौवीं दसवीं के विद्यार्थियों की ली जाएगी साप्ताहिक टेस्ट। जिला स्तर पर कल्याण विभाग के तहत संचालित योजनाओं की समीक्षा सोमवार को डीसी शशि रंजन ने की। इससे संबंधित बैठक उन्होंने सोमवार को विभागीय अधिकारियों के साथ समाहरणालय सभागार में की। इस दौरान कल्याण विभाग द्वारा संचालित प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति, मुख्यमंत्री रोजगार सृजन, मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना, मुख्यमंत्री चिकित्सा अनुदान योजना सहित अन्य योजनाओं की समीक्षा की। डीसी ने प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के तहत छात्रों से अधिक से अधिक संख्या में आवेदन प्राप्त कर प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी को जिला प्रशासन को प्रेषित करने का निर्देश दिया है। धन्यवाद।